डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 2nd semester के Home Science यानी grah vigyan के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में Home Science यानी grah vigyan की बहुविकल्पीय बेस पे परीक्षा होने वाली है और वो BA 2nd semester के हैं तो उनको वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो है इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आएंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये आप सभी को मालूम है कि ये जो वीडियो है grah vigyan स्पेशल हमारी छात्राओं के लिए है, क्योंकि वही उनका सब्जेक्ट है, ठीक है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है कि भारत को, अ, किसका जन्मदाता कहा जाता है। मतलब कि क्वेश्चन ये कह रहा है भारत को किस चीज़ का जन्मदाता कहा जाता है, कि कौन सी चीज़ होती है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इन ऑप्शनों में से जो चीज़ भारत में ज़्यादा होती है, फिर आप लोग कह सकते हैं भारत को जन्मजा-, जन्मदाता कहा जाता है कपास की वजह से, सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। इन ऑप्शनों में कपास की वजह से जन्मदाता कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि रेयान का पिता किसे कहा जाता है? तो रेयान का जो पिता है वो कहा जाता है माउंट, ठीक है, माउंट हेनरी डी सॉरडोनेट को। सही जवाब इसका बी होगा। ये रे, ठीक है, रेयान के फादर है, क्योंकि इन्होंने ही रेयान के बारे में रिसर्च किया है और उसके बारे में जानकारी दी, इसलिए सही जवाब अध्ययन किया है, इसलिए सही जवाब माउंट हेनरी डी सॉरडोनेट होगा। अगला है कि तंतुओं की लंबाई के अनुसार कितने, अ, रूपों में देखा जा सकता है? तो सही जवाब हो जाएगा तंतुओं की लंबाई के अनुसार जितने रूपों में देखा जा सकता है उनकी जो संख्या है, डी नंबर सही जवाब होगा, तीन रूपों में देखा जा सकता है। अगला प्रश्न है कि जो तंतु दो पदार्थ से निर्मित होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो जो तंतु दो पदार्थ से निर्मित होते हैं उनको कोपोलीमर कहा जाता है, का नंबर सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि लघु आकार के तंतुओं की लंबाई कितनी होती है? तो लघु आकार यानी छोटे आकार के, मध्यम आकार के जो तंतु होते हैं उनकी जो लंबाई होती है वो तीन बटे चार इंच से अट्ठारह इंच तक होती है। बी नंबर सही जवाब होगा इसका। अगला है कि सबसे ज़्यादा, अ, लोचमय तंतु कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो सबसे ज़्यादा लोचमय जो तंतु है वो है नायलॉन, सही जवाब सी होगा, आप लोग जानते होंगे इसके बारे में। अगला है कि, अ, वनस्पतिक रेशों की मौलिक संरचना होती है किसकी? तो ध्यान रखेंगे वानस्पतिक रेशों की मौलिक संरचना होती है सेल्यूलोज से, सही जवाब इसका सी होगा। अगला है कि वस्त्र की मूल इकाई कौन सी है? तो वस्त्र की मूल इकाई है रेशा, आ नंबर सही जवाब होगा ए नंबर। अगला कि कपास को क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखेंगे कपास को कहा जाता है बीज वाले रेशे, सही जवाब ए होगा। अगला है कि, अ, ध्यान से सुनेंगे, पिन्ना प्राप्त किया जाता है कहाँ से? तो पीना, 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 ठीक है, तो पीना जो है ये अन्नास की पत्तियों से प्राप्त किया जाता है, सही जवाब डी होगा, ठीक है, पीना। अगला है कि कौन सा रेशा वृक्ष के फल के रूप में पाया जाता है? तो कौन सा रेशा जो है वो वृक्ष, मतलब कि कौन सा रेशा, आ, वृक्ष के फल के रूप में पाया जाता है? तो वो है कापोक, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि नाइट्रोसेल्यूलोज संबंधी रेयॉन का निर्माण किस सन में प्रारंभ हुआ? तो यह था अठारह सौ चौरासी में, ध्यान रखेंगे। सही जवाब इसका सी होगा। प्रमुख प्रश्न ये भी है, ठीक है, सी नंबर सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लीनन के रेशे प्राप्त होते हैं कहाँ से? तो लीनन के रेशे प्राप्त होते हैं फ्लैक्स के पौधे से। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि एस्वे एस्बेस्टस के रेशे प्राप्त होते हैं, तो एस्बेस्टस के जो रेशे प्राप्त होते हैं चट्टानों से होते हैं, बी नंबर सही जवाब। अगला है कि कृत्रिमा रेशा कहा जाता है किस चीज़ को? तो एक, एक मिनट, कृत्रिम रेशा, ठीक है, कृत्रिम रेशा कहा जाता है किस चीज़ को? तो कृत्रिम जो रेशा होता है वो कहा जाता है नायलॉन को। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला है कि ऊन के रेशे बने होते हैं किस चीज़ के? तो ऊन के रेशे बने होते हैं प्रोटीन के। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि तंतु जो गीले होने पर अधिक मजबूत हो जाते हैं वो कौन है? तो तंतु जो गीले होने पर अधिक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं, वो है सूती। सही जवाब सी होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा तंतु स्वर्ण कहलाता है, यानी कि सोना? तो निम्नलिखित में से जो तंतु स्वर्ण कहलाता है, ठीक है, वो है जूट। सही जवाब भी होगा। अगला है कि किस रेशे को जुदाई रेशा कहा जाता है? ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। तो नायलॉन को जुदाई रेशा के नाम से जाना जाता है या फिर कहा भी जाता है नायलॉन। सी नंबर सही जवाब होगा। किस रेशे में सल्फर पाया जाता है? तो ध्यान से सुन लीजिएगा, जिस रेशे में सल्फर पाया जाता है वो है ऊन। ए नंबर सही जवाब होगा। रेयॉन के प्रकार बताइए, तो रेयॉन के प्रकार है इनमें से आ, सभी हैं, क्योंकि विस्कस भी है, नाइट्रोसेल्यूलोज भी है, ए, और कोप्रोमोनियम भी है। ये सभी रेयान के प्रकार हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा डी नंबर उपरोक्त में से सभी। अगला है कि रेयॉन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो रेयॉन का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो सूर्य की किरणों का परिवर, ठीक है, परावर्तन होता है। बी नंबर सही जवाब। कृत्रिम रेशा कहा जाता है किस चीज़ को? तो ध्यान रखेंगे कृत्रिम रेशा जो कहा जाता है वो रेयान को ही कहा जाता है। आ नंबर सही जवाब होता है, सही उत्तर। अगला है कि ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है कि अबाका रेशा प्राप्त होता है कहाँ से? तो अबाका रेशा जो पत्ते से प्राप्त होता है, नंबर सही जवाब होगा। अगला कि वाश एंड वियर वस्त्र निर्मित होता है किस चीज़ से? तो वाश एंड वियर जो वस्त्र निर्मित होते हैं वो टेरिलीन एवं रेयॉन के रेशों से होते हैं। सही जवाब इसका बताइए कमेंट सेक्शन में, सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि विश्वव्यापी रेशा यूनिवर्सल फाइबर की संज्ञा दी गई है किसको? तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न ये भी आपके एग्जाम के लिए, तो ध्यान से सुन लीजिए इसका उत्तर। उत्तर हो जाएगा ए नंबर कपास, ठीक है, ये प्रश्न पिछले वर्ष पूछा भी गया था। कपास का पौधा होता है एक वर्षीय बहुवर्षीय, तो कपास का जो पौधा होता है वो एक वर्षीय होता है। बी नंबर सही जवाब होगा। कौन सा सही जवाब होगा? B number.
अगला है कि पूर्ण विकसित अवस्था में कपास के पौधे की लंबाई कितनी होती है? तो पूर्ण विकसित जब हो जाता है कपास का पौधा तो उसकी जो लंबाई होती है वो तीन से छः फीट हो जाती है। सी नंबर सही जवाब। अगला है कि कपास के रेशे प्राप्त किए जाते हैं कहाँ से? तो कपास के जो रेशे हैं वो बीज से प्राप्त किए जाते हैं। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि तंतु जो गीले होने पर अधिक मजबूत होते हैं कौन है? तो तंतु जो गीले होने पर अधिक मजबूत होते हुए है कपास, सही जवाब इसका भी होगा। अगला है कि कपास रेशे की लंबाई होती है कितनी? तो कपास रेशे की जो लंबाई होती है वो ध्यान देंगे डेढ़ से दो होती है, ठीक है, से डेढ़ से दो मीटर। अगला है कि सूती कपड़े को जलाने पर गंध आती है ए, किस तरह की? तो सूती कपड़े को जलाने पर गंध आती है कागज़ की तरह, डी नंबर सही जवाब। अगला कि कोए से बीज अलग करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो कोए से बीज अलग करने की जो प्रक्रिया होती है इसको कहा जाता है गीनिंग, ठीक है, गीनिंग, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कपास के रेशे भीगी हुई अवस्था में कितने प्रतिशत अधिक तनाव सामर्थ्य वाले हो जाते हैं? तो तीस प्रतिशत हो जाते हैं, तनाव एवं सामर्थ्य वाले हो जाते हैं। अगला है कि कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त में से अच्छी होती है? तो काली मिट्टी ए, सही होती है कपास की खेती के लिए, ध्यान रखेंगे। अगला है कि किस रंग का प्रभाव सूती वस्त्र पर अच्छा पड़ता है? तो ध्यान से सुन लीजिएगा, वाइट रंग का जो प्रभाव है सूती वस्त्र पर बहुत ही गजब का पड़ता है, सही जवाब सी होगा। अगला है कि कपास फाइबर के बाहरी परत में क्या होता है? तो कपास, ठीक, कपास फाइबर की बाहरी परत में जो होता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, वो होता है वैक्स, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि लीनन के रेशे से प्राप्त किए जाते हैं क्या? तो लीनन के रेशे से प्राप्त किए जाते हैं, ध्यान रखेंगे, फ्लेक्स के पौधे से, ठीक है, लीलन के रेशे प्राप्त किए जाते हैं फ्लेक्स के पौधे से, सही जवाब बी होगा। अगला कि सभी सेलुलोज तंतुओं में पाया जाता है क्या? तो सभी सेलुलोज तंतुओं में जो पाया जाता है वो हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन, ये सभी पाया जाता है, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला कि लीनन का अनुप्रस्था काट दर्शाता है कि यह क्या है? तो ध्यान रखेंगे, ये दर्शाता है कि ये क्या है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। ये दिखाता है कि पंचकोण आकार का, ठीक है, लीलन की अनुप्रस्थ काट दर्शाता है कि पंचकोण आकार का है ये, ठीक है। अगला कि लीनन है क्या? तो लीलन, लीनन जो है, ध्यान रखेंगे, ये तना वाला रेशा है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, यानी कि बी नंबर। अगला है कि लीलन के छोटे रेशे को क्या कहा जाता है? तो लीलन के छोटे रेशे को कहा जाता है टो, सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला कि लीनन के लंबे रेशे को क्या कहा जाता है? तो इसके लीनन के लंबे रेशे को जो कहा जाता है, अभी छोटा जाना अब लंबा जान लीजिए, लंबे रेशे को आ, कहा जाता है लाइन, सही जवाब डी होगा।
अगला है कि सर्वोत्तम किस्म के लीलन का उत्पादन होता है किस देश में? तो ध्यान से सुन लीजिएगा, बहुत प्रमुख प्रश्न है, आयरलैंड में होता है। अगला है कि लीनन की भूमि कहा जाता है किस चीज़, किस कहाँ की भूमि को? तो लीनन की भूमि को कहा जाता है मिस्र की, लीनन की भूमि कहा जाता है मिस्र को, ठीक है, मिस्र को लीनन की भूमि कहा जाता है। अगला है कि विश्व में लीलन का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? तो सबसे ज़्यादा होता है रूस में, सही जवाब हो जाएगा ए नंबर। अगला प्रश्न है कि लीलन का रेशा प्राप्त किया जाता है कहाँ से? तो एक प्राप्त किया जाता है फ्लैक्स के तने से, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि लीलन की सफाई एवं धुलाई करना सरल होता है क्योंकि क्योंकि भीगने के पश्चात इसकी मजबूती 20% तक बढ़ जाती है। सही जवाब ए होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि लीलन के रेशे का रंग कैसा होता है? तो लीलन के रेशे का रंग ध्यान रखेंगे हल्का पीला होता, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि ऊन के रेशे बने होते हैं किस चीज़ के? ऊन के रेशे बने होते हैं प्रोटीन से, सही जवाब ये होगा। इसमें कुछ मिक्सिंग होती है, पूरा नहीं होता, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगला कि भेड़ के शरीर से ऊन के रेशे को निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको जब भेड़ लोग रहते हैं उसे ऊन निकाला नहीं जाता तो उसको बोलेंगे कार्डिंग, सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है कि ऊन जलने के बाद राख राख छोड़ता है किस कलर का? तो ऊन जलने के बाद राख जो छोड़ता है वो काली कलर का छोड़ता है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर अगला है कि किस रेशे में सल्फर पाया जाता है? तो ऊन में जो है वो सल्फर पाया जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सर्वप्रथम ऊनी वस्त्र निर्माण कला का प्रारंभ हुआ था किस देश में? तो ये हुआ था इंग्लैंड में, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सभी वस्त्रों की रानी किसको कहा जाता है? तो सभी वस्त्रों यानी कि सभी कपड़ों की जो रानी है वो किसको कहा जाता है? चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए, इसका उत्तर अगर आपको मालूम है, ठीक है। चलिए बताइए, जिन छात्रों को मालूम देखते हैं किन किन को मालूम है। अगला कि रेशम का जन्मदाता माना किसी को माना जाता है? तो रेशम का जन्मदाता चाइना यानी चीन को माना जाता है, बी नंबर सही जवाब है। ये वाला उत्तर दीजिए कमेंट सेक्शन में, क्योंकि इसका उत्तर यहाँ पर है नहीं। चलिए जानते हैं किन किन छात्रों को मालूम है इसका, ठीक है। वस्त्रों की रानी किसे कहा जाता है इन ऑप्शनों में से? चलिए कमेंट में बताइए आप लोग। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते कौन सा है। प्रश्न है कि रेशमी रेशों पर रंग पक्के चढ़ते हैं, ये रंग इनके स्वभाव एवं प्रकृति के अनुरूप होते हैं, कौन से रंग? ठीक है, तो ये होते हैं अम्लीय रंग, सही जवाब सी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि रेशम के कीड़े के रेशम के कीड़े के जीवन चक्र का सही क्रम क्या है? ठीक है, तो इसका जो सही क्रम है वो अंडा, लाखा, यूपा, कीड़ा। ये फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि रेयन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो रेयन का शाब्दिक जो अर्थ होता है वो होता है इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं होता है रेयान का शाब्दिक अर्थ। अगला कि सूक्ष्मदर्शी से देखने सॉरी सूक्ष्मदर्शी से देखने पर रेयन का अनुप्रस्थ काट दिखाई देता है कैसा? तो ध्यान रखेंगे, अगर आप सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे तो रेयान का जो अनुप्रस्थ काट है वो दिखाई देगा पतली दो और धारियाँ वाली छड़ के समान। सही जवाब हो जाएगा डी नंबर। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कृत्रिम रेशा कहा जाता है किस चीज़ को? तो कृत्रिम रेशा मैंने आपको बता दिया कही दें कि रेयॉन को कहा जाता है। अगला कि रेटिंग प्रक्रिया किस, किसके बनाने की प्रक्रिया है? तो रेटिंग प्रक्रिया जो है ये है लीलन बनाने की प्रक्रिया, सही जवाब बी होगा। अगला कि रेयॉन का पिता किसे कहा जाता है, मैं आपको बता भी चुका हूँ कई बार। तो रेयॉन के जो पिता हैं, ठीक है, मतलब कि एक जो आ, टाइप होता है, जैसे नायलॉन होता है, रेशम होते हैं, ठीक है, लीलन होते, प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो रेयॉन के पिता यानी जिन्होंने इसको बनाया है, इसके बारे में अध्ययन किया है, ठीक है, एनालिसिस किया है, आ, उनका नाम है काउंट हेलरे, सही जवाब डी नंबर होगा। अगला है कि पुनरु ठीक है, पुनरुत्पादित सिल्क्यूज तंतु के नाम से कौन जाना जाता है? तो ये जाना जाता है रेयॉन, सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि जुदाई रेशा की संज्ञा दी गई है किसकी? तो जुदाई रेशा की जो संज्ञा है वो दी गई है नायलॉन को, प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी बार प्रश्न आ भी चुका है ये वाला, ठीक है। जुदाई रेशा की संज्ञा नायलॉन को दी गई है, हेल्पफुल प्रश्न है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में करीब करीब ये क्वेश्चन पूरे पूरे साठ पैंसठ क्वेश्चन है, ठीक है। और अगर आप लोग कहेंगे तो पूरी पूरी हंड्रेड क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ हम बना के आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, ठीक है। लेकिन जो छात्र इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप Telegram का लिंक दिया गया है, तो जो भी WhatsApp Group से ज्वाइन होंगे और वो हमें पर्सनल मैसेज करेंगे कि सर हमें B second semester home science यानी grah vigyan का जो ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू टाइप की पीडीएफ है हंड्रेड क्वेश्चन वाली सेंड कर दीजिए, तो हम उन्हीं स्टूडेंट को सेंड कर देंगे, ठीक है। तो आप तैयारी कर लीजिएगा। बाकी ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और एक बात और ध्यान से सुन लीजिए, आप कोई भी क्वेश्चन छोड़ कर मत आइएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव वाले में किसी भी प्रकार की कोई माइनस मार्किंग ये नहीं है, नहीं, ठीक है। ये नहीं कि आपने गलत कर दिया कोई क्वेश्चन तो आपके नंबर कट जाएंगे, तो ऐसी कोई सिस्टम है नहीं, ना ऐसा कोई रूल्स है ना फंडा है। तो इसलिए सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आइएगा बेशक बेझिझक, ठीक है। और कोशिश करिएगा कि जल्दी जल्दी प्रश्नों को उत्तर देने, क्योंकि टाइम शॉर्ट हो रहता है, तो आप लोग बाद में यही सोचते हैं कि सर हुआ यही कि टाइम आउट हो गया, हमको तो क्वेश्चन का उत्तर मालूम था लेकिन कर नहीं पाए। तो ये एक्सक्यूज ना रह जाए, इसलिए सभी प्रश्नों का उत्तर जल्दी जल्दी देने का प्रयास करिएगा। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।